दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से LTS में स्वागत है। बत्ती जो नहीं जलाता है, रोशनी नहीं वो पाता है। इस पंक्ति का ये अर्थ है कि जिसने भी प्रयास नहीं किया, जिसने भी थोड़ा रिस्क नहीं लिया, वो पैसा नहीं बना पाता है। भारतीय बाजार में अगर देखा जाए, ऐसे बहुत सारे निवेशक हैं, आपके कमेंट्स के माध्यम से मुझे इस बारे में जानकारी प्राप्त होती रहती है। तो एक ऐसा वर्ग भी है जिनके पास बड़ी धनराशि है, चाहे उनकी अपनी गाढ़ी कमाई हो, किस माध्यम से उन्होंने कमाया, शुरू से ही रईस हों, तो क्या वो market में ना निवेश करें? तो कुछ ऐसे लोग हमसे पूछते हैं कि हम एक साथ इतना बड़ा पैसा लगाना चाहते हैं, कहाँ कौन से स्टॉक में निवेश करें? तो ऐसी सलाह देना किसी स्टॉक में आप बड़ी धनराशि लगाएं, एक साथ लगाएं, ये बहुत धर्म संकट का विषय हो जाता है हमारे जैसे लोगों के लिए। तो आज हम उसी पे फोकस करेंगे कि अगर बड़ा पैसा लगाना ही चाहते हैं, आप रिस्क लेना ही चाहते हैं, तो आप छोटी कंपनियों में मत लगाइए, आप उन देश की बड़ी कंपनियों में लगाइए जिन्होंने हर मौसम देखा हुआ बाजार में, हर गिरावट देखी हुई है और जिनका भविष्य उज्जवल है, जो टेक्नोलॉजी की कंपनियां हैं। आज हम दो टॉप आईटी कंपनीज आपके समक्ष पेश करेंगे जो अच्छा Dividend भी देती हैं और आपका पैसा कई गुना भी होता रहे, मल्टीपल होता रहे। तो आज हम कोई सरकारी कंपनी आपके समक्ष नहीं लाने वाले हैं। दो आईटी स्टॉक्स की बढ़िया कंपनियां हैं, प्राइवेट कंपनियां हैं, वैल्यूएशन वाइज भी ओके लग रही हैं, market कैप वाइज भी अगर देखें जो अग्रणी है उनकी बड़ी कंपनियां हैं उनसे छोटी हैं। तो इससे ये पता चलता है कि आने वाले समय में कई गुना हो सकती हैं। इस चीज़ को भी आप माइंड में रखिए। यहाँ पे जो पहला स्टॉक है टेक महिंद्रा। टेक महिंद्रा का अगर आप देखेंगे डिविडेंड यील्ड पहले देखिए, जो भी वर्तमान प्राइस है दस सौ छप्पन रुपये और साल में इसने जितना भी डिविडेंड पे किया है अगर उससे आप विभाजित करेंगे तो डिविडेंड यील्ड निकल के आएगा 4.25%, यानी कि इतना इतना आपको जो है रिटर्न मिल रहा है इस प्राइस के हिसाब से। अब ये कम ज़्यादा होती रहती है। देखिए इसने हाई कितना बनाया था टेक महिंद्रा ने, 1838 का और 943 का लो, और अभी चल रहा है 1056 का। प्राइस टू अर्निंग रेशियो जो निकल के आ रहा है 19 का, प्राइस टू बुक वैल्यू है 3.82 का, 5 रुपए की फेस वैल्यू, यानी कि भविष्य में ये कभी स्प्लिट हुआ तो आपके शेयर्स की क्वांटिटी भी बढ़ेगी, उस समय वैल्यू वही रहेगी। अब यहाँ पे हम देख रहे हैं कि इसकी market कैप कितनी है, 1 लाख करोड़ के आसपास है। जबकि आप देखेंगे जो दिग्गज है टीसीएस जैसी कंपनी है 12-13 लाख करोड़ के आसपास है। इसी तरीके से इन्फोसिस अगर आप देखेंगे तो भी 6-7 लाख करोड़ के आसपास उसकी market कैप है, तो उनसे कई गुना छोटी कंपनी है। तो ये तो रहा पहला स्टॉक, निफ्टी 50 का स्टॉक है। दूसरा जो स्टॉक है एचसीएल टेक्नोलॉजी है, जिसका वर्तमान स्टॉक प्राइस है नौ सौ छाछठ रुपए का।
तेरह सौ सत्तर का हाई बना चुका है, आठ सौ सतहत्तर का लो, और वर्तमान समय जो चल रहा है नौ सौ छाछठ का। इसकी जो market कैपिटल है ढाई लाख करोड़ से ज़्यादा की है, दो रुपए की फेस वैल्यू है, नाइनटीन का प्राइस टू अर्निंग रेशियो इसका भी है, प्राइस टू बुक वैल्यू four point two three, और जो डिविडेंड यील्ड है फोर पॉइंट थ्री फाइव परसेंट आ रहा वर्तमान स्टॉक प्राइस के हिसाब से। रिस्क लेना ही है तो इन बड़ी कंपनियों में लीजिए। अब इन कंपनियों ने आपको दस साल में क्या बना के दिया? एक तो रेगुलर आपको बढ़िया डिविडेंड पे कर रही हैं, ये आप अलग कर दीजिए। दूसरी चीज, जो आपका मूलधन है, जो भी आप चाहे एस I P mode पे निवेश कर रहे हैं, चाहे आप लमसम डाल रहे हैं, तो अगर दस साल का रिटर्न हम देखते हैं तो एच सी एल टेक ने जो है छह सौ बीस परसेंट आज की डेट में आपके मूलधन को बना दिया। यानी किसी ने दस साल पहले अगर निवेश किया होगा, मान लीजिए किसी ने एक लाख रुपए डाले हैं, तो छह लाख बीस हजार आज उसकी वैल्यू है। सिक्स टाइम से ज़्यादा उसका जो है फंड हो चुका है। तो क्या ये मल्टीबैगर रिटर्न नहीं है? साथ ही साथ रेगुलर जो आपको डिविडेंड मिल रहा है ये भी तो दे रही है हर साल। और भी कई तरीके से आपको बेनिफिट पहुंचाते हैं बाय बैक के माध्यम से, और भी अनेक प्रकार के जो है कॉर्पोरेट एक्शंस होते रहते हैं इन बड़ी कंपनियों में। अब देखिए एक साल में चूंकि अब देखें यूएस stock market में भयानक गिरावट है वहाँ की टेक्नोलॉजी कंपनियों में, तो इन कंपनियों में क्या होता है, ज़्यादातर होते हैं म्यूचुअल फंड्स होते हैं, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस होते हैं, और सबसे ज़्यादा जो होते हैं वो होते हैं फॉरेन इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर्स, या एफ पी आई भी कह सकते हैं, एफ I Is, F P Is. उनका बड़ा पैसा होता है। तो उन्होंने जब यहाँ से निकाला तो इन स्टॉक्स में भयानक गिरावट आई और इस वजह से आज छोटी प्राइस के आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। तो जिनको डिविडेंड भी अच्छा चाहिए और अपने पैसे को कई गुना भी देखना चाहते हैं, तो ऐसी कंपनियों में आपको निवेश करना चाहिए। अब जो टेक महिंद्रा है, टेक महिंद्रा ने एक लंबी अवधि मान लीजिए दस वर्षों में आपको कितने परसेंट रिटर्न बना के दिए हैं? यहाँ पे टेक महिंद्रा ने दस साल में चार सौ पचास परसेंट का रिटर्न बना के दिया है। यानी कि आपको शानदार डिविडेंड भी पे किया और आपके पैसे को साढ़े चार गुना भी कर दिया, जबकि अट्ठारह सौ अड़तीस से ये दस सौ पे है। यानी कि अगर हाई से देखेंगे तो ये परसेंटेज चेंज हो जाएगा। ये तो वर्तमान स्टॉक प्राइस के हिसाब से रिटर्न दिख रहे हैं, यहां से देखेंगे तो इसका आंकड़ा ही बदल जाएगा। क्योंकि अगर किसी ने छोटी प्राइस पे निवेश किया है बहुत पहले तो उसको कंपाउंडिंग का और भी ज्यादा फायदा मिलता है। जो दिग्गज कंपनियां हैं, बड़ी कंपनियां हैं, लंबी अवधि के लिए जिनमें निवेश कर सकते हैं, तो वो इस तरीके की कंपनियां हो सकती हैं। मेरे विचार से वर्तमान समय के हिसाब से मैं कह रहा हूं, जो मुझे आकर्षक लग रही हैं डिविडेंड के रूप में भी और एक मल्टीबैगर के रूप में भी अगर आपके पैसे को 10 सालों में भी अगर सुरक्षित तरीके से कई गुना कर देती हैं तो बुरा नहीं है। फिक्स डिपॉजिट में 7-8 सालों में डबल होता है। यहाँ तो भैया आपको फिक्स डिपॉजिट वाला इंटरेस्ट भी मिल रहा है, साथ ही साथ आपका पैसा भी कई गुना हो रहा है। अब बहुत सारे ऐसे जुझारू निवेशक हैं, नवयुवक निवेशक हैं जिनकी धमनियों में गर्म खून दौड़ रहा है। वो कहेंगे कि हमें 400% रिटर्न नहीं चाहिए, हमें Dividend भी नहीं चाहिए, हम तो जो है हम यहाँ पे 20 गुना चाहते हैं, 25 गुना चाहते हैं, 30 गुना अपने पैसे को देखना चाहते हैं। तो उनके लिए ये कंपनियां नहीं हैं। वो ज़्यादा रिस्क ले सकते हैं। अगर उनकी छोटी आयु है, छोटी उम्र है, उनका पैसा खुद का नहीं होगा, तभी वो उनकी ऐसी मानसिकता है। देखिए, जिसने भी अपनी गाढ़ी कमाई करके अगर मान लीजिए बड़ी धनराशि इकट्ठा की है, 10 लाख, 15 लाख, 20 लाख, 25 लाख, 30 लाख, 50 लाख, वो कभी छोटी कंपनियों में, छोटी market कैप की कंपनियों में, न्यूली लिस्टेड कंपनियों में पैसा नहीं लगाएंगे। उसका कारण है, मान लीजिए कि IT sector की बात कर लेते हैं, एक नज़र डालें तो लेटेंट व्यू अभी हाल ही में जो है न्यूली लिस्टेड कंपनी है, एक डेढ़ साल पहले हैप्पीएस्ट माइंड से जो है लिस्ट हुई थी, ठीक है। अब आप सोचेंगे कि अगर पैसा डालना है तो इनमें डालें, बड़ा पैसा बनेगा। मेरे भाई, अगर किसी ने इसने हाई बनाया था 750 का और लो बना चुका है 305 का, सीएमपी करीब करीब देखा जाए तो कोई इस मानसिकता के हिसाब से 750 या 700 पे ही अगर ले लिया कि भाई मैं इस समय पैसा डाल देता हूँ, लंबी अवधि के लिए भूल जाता हूँ, उसने बड़ी धनराशि डाली, लाख, 2 लाख, 4 लाख, 5 लाख, 10 लाख, आज उसका पैसा आधा हो चुका है, तो उसकी क्या मानसिकता होगी सोचिए। क्या वो अपना Demat अकाउंट ओपन करके देख पाता होगा? ऐसा नहीं कंपनी खराब है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं कंपनी खराब है। हो सकता है कंपनी मल्टीबैगर हो आपको 10 सालों में, लेकिन आपका पेशेंस जवाब दे जाएगा, आपका धैर्य जवाब दे जाएगा, क्योंकि आपने एक साथ डाले, छोटी कंपनी में डाले, समय लग जाएगा रिकवर होने में, क्योंकि ज़्यादा गिरावट छोटी कंपनियों में आती है। इस तरीके से हैप्पीएस्ट माइंड्स में अगर देखते हैं तो पंद्रह सौ छाछठ का हाई और 850 का लो, और जो सीएमपी है नौ सौ अड़सठ के आसपास या साढ़े नौ सौ कह लीजिए, तो ये तो सारे लोग रिकवर तो कर ही जाएंगे, इनमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन समय लगेगा। लेकिन कहने का तात्पर्य है ना तो यहाँ पे Dividend आपको मिल रहा है, हैप्पीएस्ट माइंड्स देती है, लेकिन उतना Dividend देती है क्योंकि सारा पैसा अपने एक्सपेंशन में लगा रही है। अभी छोटी कंपनियां हैं, अपने आप को ग्रो करना है, ज़्यादा ग्रो करना है, इनकी तुलना के मुकाबले इनका इतना ज़्यादा प्रॉफिट आता है। आप देखिए वैल्यूएशन देखिए, पचास रुपये अर्निंग पर शेयर है और बड़ी इक्विटी है, ढाई लाख market करोड़, ढाई लाख करोड़ market कैप है, तो सोचिए कितनी बड़ी इक्विटी का साइज होगा। तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि ये कंपनियां भी बुरी नहीं है हैप्पीएस्ट माइंड्स, लेकिन बहुत लोगों की चिंताएं रहती हैं। कुछ लोगों के कमेंट्स आए थे कि हैप्पीएस्ट माइंड्स में सर जो इसके प्रमोटर हैं मिस्टर सूता जी काफ़ी वृद्ध हैं, लेटेंट व्यू है, पूरा कारोबार जो है अमेरिका में है, 92% की आमद वहाँ से होती है और भी कई कंट्रीज़ में सब्सिडरीज हैं। वहाँ मान लीजिए अमेरिका में किसी प्रकार कोई इश्यूज हो जाते हैं कि भाई अमेरिकी मानुष ही इन कंपनियों में मोस्टली रहेंगे, तो जो एम्प्लॉय कॉस्ट है वो बढ़ जाएगी। ऐसा होना तो नहीं चाहिए, लेकिन ऐसा बोल दे तो बहुत तमाम तरीके के इश्यूज होते हैं। लेकिन ऐसा नहीं कि बुरी कंपनियां जिनके पास बहुत लंबा समय है, जो बहुत ज़्यादा रिस्क एंड रिवॉर्ड लेना चाहते हैं, लेकिन जो निफ्टी 50 के साथ जाना चाहते हैं, देश की दिग्गज कंपनियों के साथ जाना चाहते हैं, उनके लिए ये बेहतरीन कंपनियां हैं। अब देखिए एच सी एल टेक ने किस प्रकार का डिविडेंड पे किया है। Interim, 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 final, interim, इस तरीके से देती रहती है। कभी दस रुपये पर शेयर, कभी अट्ठारह रुपये पर शेयर, अट्ठारह साल में कई दफ़ा देती रहती है। अब देखिए एच सी एल टेक ने जो है बोनस भी दिया था, 2019 में बोनस भी दिया था वन इस टू वन का। उसके बाद बाई बैक, बाई बैक दो बार ऑफर ला चुके हैं सत्रह और अट्ठारह में। उसके पहले 2015 में बोनस दिया था, यानी जिसकी जितनी भी क्वांटिटी थी वो डबल हो गई थी। तो साथ साथ आपकी क्वांटिटीज़ भी बढ़ती जाती हैं, आपको डिविडेंड भी अच्छा मिलता जाता है, और अगर कंपनी रेगुलर कमा रही है तो जाहिर सी बात है कि ईपीएस स्ट्रांग होगा तो वैल्यू भी बढ़ेगी। इस तरीके से टेक महिंद्रा का देखिए, टेक महिंद्रा का अगर आप देखेंगे डिविडेंड के मामले में, Tech Mahindra has increased और maintained dividend levels over the last five years, यानी कि टेक महिंद्रा बेहतरीन डिविडेंड पे कर रही है और उस लेवल को उसने मेंटेन किया हुआ है। और वैल्यूएशन वाइज भी देखें 19 के प्राइस टू अर्निंग रेशियो पे ट्रेड हो रही है। अब देखिए यहाँ पे पंद्रह रुपये पर शेयर, पंद्रह रुपये पर शेयर, पंद्रह रुपये पर शेयर, हर बार पंद्रह रुपये पर शेयर दे रही है, साल में कई दफ़ा दे रही है। तो हुई ना बेहतरीन डिविडेंड वाली कंपनियां इतनी गिरी मिल रही हैं, समझिए कि आधी तक हो चुकी हैं कुछ कंपनियां। तो, तो ऐसे अपॉर्चुनिटीज़ शायद ही कम मिलते हैं, कभी market क्रैश हो गया तो मिलते हैं, या जिस प्रकार का वर्तमान समय है IT का, अभी तो भाग गई हैं काफ़ी, अभी तो भाग गई हैं, लेकिन उतना ज़्यादा नहीं भाग पाई हैं। और भी ऐसे आगे अपॉर्चुनिटीज़ आती रहेंगी, ऐसा नहीं है market में कभी भी देर नहीं होती, बस आप अपने पैसे को सही से हर गिरावट में ही लें। ये मेरे लिए भी धर्म संकट का विषय कि मैं आपको कह दूं, जैसा आप मुझसे प्रश्न पूछते हैं कि हम बड़ा पैसा एक साथ लगाना चाहते हैं, कौन सी कंपनियों में लगाएं, तो मैं विचलित हो जाता हूं।
कि आपको मैं कौन सी कंपनियां बताऊं, आप कितना आप पेन सह सकते हैं। मान लीजिए कि इन्हीं कंपनियों में आपने लगाया होता HCL में ही, और 1838 का हाई बनाते हुए 943 का लो बना चुकी है, करीब करीब देखा जाए तो आधी हो चुकी है, तो इतना पेन कैसे आप सह पाएंगे। हालांकि ये कंपनियां तो रिकवर कर जाएंगी, क्योंकि देखिए बढ़िया फंडामेंटल्स हैं। साल का जो टर्नओवर होता है 45,000 करोड़ के आसपास इनका निकल के आता है, इतना बेहतरीन कमाती हैं, प्रॉफिट ही भयानक कमाती हैं। देखिए पाँच साढ़े पाँच हज़ार करोड़ तो सिर्फ इनका प्रॉफिट आता है। छोटी कंपनियों के टोटल market कैप है, चाहे तो एक झटके में खरीद लें उन कंपनियों को, एक साल में इतना प्रॉफिट आता है, तो डिविडेंड बांटती हैं। म्यूचुअल फंड्स अच्छे खासे भरे पड़े हैं, promo F I S D I S सब भरे पड़े। अगर देखिए टेक महिंद्रा में प्रमोटर्स के पास जो होल्डिंग है 35.24% है, म्यूचुअल फंड्स 12% है, अदर डी I S जो है 7.94% है। अंग्रेज देखिए कितने ज़्यादा हैं, 30.43% इस गिरावट में, क्योंकि बेच के भागे हैं तब इतना गिरा हुआ है। जब उनकी वापसी होगी तो फिर ये भागेंगे ऊपर की ओर। IT के टॉप कंपनीज है। कहने का तात्पर्य है कि जो आपके प्रश्न थे, मेरे इन चीज़ों को बताने से आप बखूबी समझ गए हैं। रिस्क आपका है, कितना पैसा आप लगाना चाहते हैं आप तय करेंगे। आपके जो भी फाइनेंशियल एडवाइज़र हों, जो भी आचार्य हों, जो भी गुरुजन हों, उनसे मशवरा करने के पश्चात मेरा काम था आपके समक्ष थोड़ा डिफरेंट तरीके से कुछ कंपनियां प्रस्तुत करना, ताकि आपको भली भांति समझ में आ जाए कि हम किस प्रकार के निवेशक हैं और कहाँ लगा सकते हैं। क्या हम छोटी कंपनियों में रिस्क ले सकते हैं, क्या हम ऐसी सधी सधाई कंपनियों में जा सकते हैं जो रेगुलर Dividend भी पे कर रही हैं और गिरी भी पड़ी हैं। कोई विचार हो, कोई सुझाव हो तो ज़रूर आप कमेंट बॉक्स में रखिएगा। Thank you so much.